Hello everyone and नमस्कार सभी को। आज क्लास 9 Jac board के आपके साइंस के पेपर है, तो एक क्वेश्चन जरूर देख के जाए, आपके क्वेश्चंस मिल जाएंगे। चलिए बिना लेट किए हुए स्टार्ट करते हैं। निश्चित दिशा में वस्तु द्वारा तय की गई दूरी, तो निश्चित दिशा में एक फिक्स्ड डायरेक्शन में अगर आपका वस्तु द्वारा तय की गई the rate of change of displacement, ठीक है, distance in fixed direction is called, उसे क्या क्या कहते हैं, विस्थापन कहते हैं। क्या कहते हैं, डिस्प्लेसमेंट कहते हैं। एक फिक्स्ड दिशा दे दिया ना, डायरेक्शन दे दिया, इसलिए क्या हो जाएंगे, विस्थापन हो जाएंगे, डिस्प्लेसमेंट हो जाएंगे। क्या हो जाएगा, ऑप्शन 3 हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 2 क्या बोलता है, स्वचालित वाहनों में एक यंत्र लगा होता है जो उनके द्वारा तय की गई दूरी को प्रदर्शित करता है, इस यंत्र को कहते हैं। मतलब कि आप अगर अपना गाड़ी जब चल रही है तो गाड़ी में एक यंत्र लगा होता है जो डिस्टेंस को मेजर करता है, उसे क्या कहते हैं, ओडोमीटर कहते हैं। और जो स्पीड को मीटर करता है उसे क्या कहते हैं, मेजर करता है उसे क्या कहते हैं, स्पीडोमीटर कहते हैं। तो डिस्टेंस को मेजर करने वाले यंत्र को क्या कहते हैं, ओडोमीटर, ठीक है, इंस्ट्रूमेंट को क्या कहते हैं, odometer. Next question, question number 3, वेग का एसआई मात्रक है। वेग का मतलब कि वेलोसिटी का एसआई यूनिट क्या है, मीटर पर सेकेंड है। क्या है, मीटर पर सेकेंड। क्या जाएगा, ऑप्शन 4 हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन 4, निम्न में किन राशियों का एसआई मात्रक समान होता है। निम्न में जो आपका किसका, चाल और वेग का, चाल का क्या होता है, मीटर पर सेकेंड होता है सर, और वेग जो वेलोसिटी का है, वेलोसिटी का भी क्या होता है, मीटर पर सेकेंड। क्या जाएगा, ऑप्शन 1 हो जाएंगे, बाकी किसी का नहीं होता है। Next question, question number 5, question number 5 बोलता है यदि पिंड का द्रव्यमान 2 गुना कर दिया जाए और उसका वेग आधा हो जाए तो रेखिक संवेग होगा। क्या हो जाएगा, P equal to क्या होता है, MV। तो MV को क्या कर दिया जाए, 2 गुना, मास को 2 गुना कर दिया जाए तो 2m हो जाएंगे, इनटू मोमेंटम निकालना, मोमेंटम क्या होगा, तो यहाँ पे 2m हो जाएंगे और v कितना जाएगा, v को आधा कर दिया जा रहा है, v by 2, v को क्या कर दिया जा रहा है, वेलोसिटी को हाफ कर दिया जा रहा है, तो 2 से 2 कट गया, क्या बचेगा, mv, वही रह जाएंगे सर, क्या रह जाएंगे, वही रह जाएंगे, वही रहेगा, क्योंकि मास को डबल कर देना है, वेलोसिटी को कम कर देना आधा, वही क्या जाएगा, 2 से 2 कट जाएगा, क्या जाएगा, बचेगा, वही रह जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6 बोलता है, क्वेश्चन नंबर 6 क्या बोलता है, यदि दो वस्तु ए और बी के द्रव्यमान क्रमशः 6 kg और 34 kg हो तो उसमें क्या होगा, ए का जड़त्व क्या हो जाएगा, बी जिसका मास ज़्यादा, क्योंकि इनर्शिया जो होता है, जड़त्व जो होता है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू किसका होता है, मास का। जितना ज़्यादा मास उतना ज़्यादा जड़त्व होंगे, या आप क्या कर सकते हो, इनर्शिया होंगे। तो बी का जड़त्व ज़्यादा होगा, बी का इनर्शिया ज़्यादा होगा कंपेयर टू ए, क्या जाएंगे, ऑप्शन 2 हो जाएंगे। बी का इनर्शिया ए की इनर्शिया से ज़्यादा होंगे, क्या हो जाएंगे, ऑप्शन 2 हो जाएंगे। Inertia of B is greater than inertia of A. Next question, question number 7 क्या बोलता है, न्यूटन गति के किस नियम को जड़त्व का नियम भी कहा जाता है। गति के नियम आपके Newton first law of motion, Newton के फर्स्ट लॉ, Newton के फर्स्ट लॉ को क्या बोला जाता है? Newton first law of motion को क्या बोला जाता है? नियम के जड़त्व, लॉ ऑफ इनर्शिया भी कहा जाता है। क्या जाएगा? ऑप्शन 1 हो जाएंगे। Next question, question number 8, rocket किसके जो है रॉकेट किसके सिद्धांत पर काम करता है? जो रॉकेट है किसके सिद्धांत पर काम करता है? स्वयं के संरक्षण पे, linear momentum, conservation of linear momentum पे काम करता है, कंजर्वेशन ऑफ मोमेंटम पे काम करता है। क्या जाएगा? ऑप्शन 3 हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 9 बोलता है 60 kg द्रव्यमान के किस 60 kg जो है आपके द्रव्यमान के किस मनुष्य का भार चंद्रमा पर क्या होगा? तो आपके अर्थ पे क्या हो जाएगा? अर्थ पे जो हो जाएंगे, अर्थ पे जो भार हो जाएगा mg हो जाएंगे। mg कितना है? m है आपका 60 kg into क्या है आपका 10, कितना हो जाएगा? 600 kg, 600 Newton हो जाएंगे। वही अगर आप मून पे चले गए हैं तो 1/6 टाइम से क्या हो जाएगा? कम हो जाएगा। 1/6 ऑफ वेट ऑन अर्थ जो है इसके 1/6 हो जाएंगे। मीन्स क्या हो जाएगा? 1/6 इंटू 600, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? कट के 100 न्यूटन। कितना हो जाएगा? मून पे कितना हो जाएगा? 100 न्यूटन हो जाएगा। कोई दिखा? ऑप्शन 3 हो जाएंगे, ऑप्शन 3 हो जाएंगे। Next question, question number 10। Question number 10 बोलता है यदि दो वस्तुओं के बीच की दूरी को आधा कर दिया जाए तो उनके बीच का गुरुत्वाकर्षण बल क्या होगा, जो किस प्रकार बदलेगा? तो क्या होता है? गुरुत्वाकर्षण बल बराबर क्या होता है? 1/r² होता है। 1 बाय मतलब कि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू आपके डिस्टेंस, दोनों के बीच की डिस्टेंस। अगर डिस्टेंस को आधा कर दिया जाए तो क्या हो जाएगा? एफ जो हो जाएंगे 1/r, अब r/2 हो जाएगा, r/2 का होल स्क्वायर कितना हो जाएगा? ये 4 गुना से बढ़ जाएगा। क्या हो जाएगा? देखो ये 4 गुना से क्या हो जाएंगे? बढ़ जाएंगे, 4 गुना से 4 टाइम से बढ़ जाएगा। क्या जाएगा? ऑप्शन 1 हो जाएगा। मीन्स कि अगर जैसे आप डिस्टेंस उसका हाफ किए तो हाफ का उसका क्या जाएगा? 1/4, 1/4 क्या इतना ऊपर चला जाएगा, तो ऊपर क्या हो जाएगा? 4 टाइम्स बढ़ जाएंगे, क्योंकि डिस्टेंस को बढ़ाएं घटाएंगे तो फोर्स आपकी ग्रेविटेशनल फोर्स बढ़ेगा, ग्रेविटेशनल फोर्स बढ़ेगा, कितना? 4 गुना बढ़ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 11 बोलता है ध्वनि किस माध्यम को गबन करती है? ध्वनि जो है वो आपके ठोस में भी चल सकता है, तरल में भी चलती है और गैस में चलती है। क्या जाएगा? उपरोक्त सभी हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 25, वायु में ध्वनि तरंगें निम्न में किसका उदाहरण है? तो अनुदैर्घ्य तरंग का। क्या जगह? लॉन्गिट्यूडनल वेव का। किसका है? लॉन्गिट्यूडनल वेव का, अनुदैर्घ्य तरंग का है। क्या है? अब वायु में जो आपके ध्वनि तरंग निम्न में से किसका उदाहरण है? आपके अनुदैर्घ्य का है। क्या है? अनुदैर्घ्य तरंग। क्या जाएगा? ऑप्शन 1 हो जाएंगे। मानव श्रवण की सर्वोच्च प्रास की ऊपरी जो फ्रीक्वेंसी आपका जो होता है, कहाँ से किस फ्रीक्वेंसी जो लिमिट होता है, रेंज होता है, कहाँ से कहाँ तक सुन सकता है? जो फ्रीक्वेंसी सीमा लिमिट जो होता है कहाँ से कहाँ तक होता है? 20 किलो हर्ट्ज तक होता है। क्या होता है? 20 किलो हर्ट्ज, 20 किलो हर्ट्ज तक वो सुन सकते हैं। क्या हो जाएगा? ऑप्शन 1 हो जाएंगे, ऑप्शन 1 हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 14 बोलता है बर्फ का गलनांक कितना होता है? बर्फ का जो गलनांक है वो कितना होता है? 0 डिग्री सेल्सियस। 0 डिग्री सेल्सियस तो बोले तो 273.16 केल्विन हो जाएगा। क्या जाएगा? ऑप्शन 3 हो जाएंगे, ऑप्शन 3 हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 15, दो विभिन्न पदार्थों के कणों का स्वतः मिलना क्या कहलाता है? अगर दो विभिन्न पदार्थ के कण क्या हो जाए, मिल जा रहा है तो उसे क्या कहते हैं? विसरण। क्या कहते हैं? डिफ्यूजन कहते हैं सर, डिफ्यूजन कहते हैं इंग्लिश में, डिफ्यूजन। अगर दो पार्टिकल, दो पदार्थ के पार्टिकल, मैटर के पार्टिकल आपके मिल रहे हैं, स्वतः अपने से मिल जा रहे हैं, तो इसी तो कहते हैं डिफ्यूजन, विसरण कहते हैं। क्या जाएगा? ऑप्शन 2 हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 16 बोलता है निम्नलिखित में किस सबसे अधिक संपीड़ित किया जा सकता है? सबसे ज़्यादा संपीड़ित किसको कंडेंस किया जा सकता है? तो गैस को ज़्यादा हम क्या कर सकते हैं? कंप्रेस कर सकते हैं। किसको सबसे ज़्यादा कंप्रेस कर सकते हैं? गैस को। क्या जाएगा? ऑप्शन 3 हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 17, निम्नलिखित में से कौन यौगिक का उदाहरण है? निम्नलिखित में जो है वो कौन आपका यौगिक का उदाहरण है? क्या जाएगा? जल। और उसका फार्मूला, जिसका फार्मूला हो उसको यौगिक कहते हैं, कंपाउंड कहते हैं। क्या जाएगा? ऑप्शन 3 हो जाएंगे। Next question, question number 18, question number 18 बोलता है पीतल किस धातु से धातु का मिश्रण है? पीतल जो किस धातु का है? आपका जिंक प्लस कॉपर। पीतल जो है जिंक, इसी को क्या बोलते हैं? क्या बोलते हैं? ब्रास। क्या बोलते हैं? ब्रास बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ब्रास बोलते हैं। ब्रास आपका जो है आपका जिंक प्लस कॉपर का बना हुआ है। और कांस्य जो है, कांस्य ये भी पूछ सकता है, कांस्य किसका किसका बना है? जिंक और आपके टीन का बना हुआ है। जिंक और टीन किसको बोलते हैं? इसको ब्रोंज बोलते हैं। ब्रोंज, ब्रोंज जो है किसका बना हुआ है? जिंक और टीन का बना हुआ है। क्वेश्चन नंबर 19 क्या बोलता है? निम्नलिखित में कौन रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है? निम्नलिखित में जो है कौन रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण है? तो कौन है? भोजन का पचना आपका रासायनिक परिवर्तन है। रासायनिक, वो भोजन अगर पच गया फिर आपका भोजन आ सकता है क्या? नहीं आ सकता है। तो क्या जाएगा? ऑप्शन 2 हो जाएंगे। सल्फ्यूरिक अम्ल, सल्फ्यूरिक एसिड का जो रासायनिक आपके केमिकल सूत्र होते हैं क्या होते हैं? H2SO4 होते हैं। क्या जाएगा? ऑप्शन 2 हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 21, 36 ग्राम जल में जल के कितने मोल है? तो एक मोल में आपके 18 ग्राम में कितना मोल होता है? एक मोल होता है सर वाटर में। 18 ग्राम में वाटर में एक मोल होता है, तो 1 ग्राम में क्या हो जाएगा? 1/18। तो फिर कितना? 36 ग्राम में निकालना है, तो 36 ग्राम क्या हो जाएगा? 1/18 इंटू 36 हो जाएगा। तो 18 दूनी कितना हो जाएगा? 36। कितना हो जाएगा? 2 मोल हो जाएंगे। कितना हो जाएगा? 2 मोल हो जाएंगे। क्या हो जाएगा? ऑप्शन 2 हो जाएंगे, ऑप्शन 2 हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22। 22 बोलता है क्या कि C2H2 molar द्रव्यमान क्या होगा, इसका मोलर मास क्या होगा? तो कार्बन, 2 कार्बन है सर, प्लस 2 हाइड्रोजन है। कार्बन का एटॉमिक मास कितना होता है? 12 होता है सर, प्लस 2 इंटू 12 हो जाएगा, 2 इंटू हाइड्रोजन कितना होता है? 1 होता है, तो 2 इंटू 12 कितना हो गया? 24 प्लस 2 कितना हो गया? 26 हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे? 26, ऑप्शन 2 हो जाएगा। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? इलेक्ट्रॉन का खोज जो है वो जे जे थॉम्सन ने किया था। प्रोटॉन का खोज किसने किया था? ई गोल्डस्टेन। और आपका जो न्यूट्रॉन का खोज कौन किए थे? वो जे चैडविक किए थे, जेम्स चैडविक। तो ये आपको याद होना चाहिए। तो इलेक्ट्रॉन कौन खोज किया था? जे जे थॉम्सन किए थे। क्वेश्चन नंबर 24, एक तत्व में 11 इलेक्ट्रॉन और 12 न्यूट्रॉन है, तो उस तत्व का परमाणु संख्या क्या होगा? तो क्या हो जाएगा? इलेक्ट्रॉन के बराबर ले लो, न्यूट्रल आइटम है तो क्या हो जाएगा? 11 के बराबर हो जाएंगे। क्या हो जाएगा? ऑप्शन 1 हो जाएंगे। तो परमाणु संख्या जेड बराबर, अगर एटम न्यूट्रल है मतलब कि उदासीन है, तो जेड बराबर क्या हो जाता है? प्रोटॉन बराबर is equal to क्या आता है? इलेक्ट्रॉन बराबर। ये आपके तीनों बराबर होंगे। क्या आ जाएंगे? ऑप्शन 1 हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आपका जो बोल रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25।
Question number 25 बोल रहा है क्या, देखिएगा 25 जो आपका बोल रहा है क्या कि किसी तत्व के समान स्थानिक समस्थानिक में निम्नलिखित में से कौन और परमाणु का समान नहीं होंगे। तो कौन नहीं होंगे? इलेक्ट्रॉन आपके जो किसी तत्व के समान समस्थानिक है, समान समस्थानिक है, तो कौन नहीं होगा? न्यूट्रॉन आपके बराबर नहीं होंगे। कौन बराबर नहीं होते हैं? न्यूट्रॉन, क्योंकि एटॉमिक नंबर सेम होता है और एटॉमिक मास डिफरेंट होता है। तो मतलब कि न्यूट्रॉन जो हो जाएगा वो अलग हो जाते हैं आइसोटॉप्स में। क्या हो जाएंगे? न्यूट्रॉन अलग होंगे। क्या हो जाएगा? ऑप्शन 3 हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 26 होना चाहिए। 26 लाइसोसोम का निर्माण कौन करता है? तो कौन करता है? गोल्जी उपकरण करता है। कौन करता है? गोल्जी बॉडी करता है। गोल्जी बॉडी करता है। क्या जाएगा? ऑप्शन 3 हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 27 बोलता है, क्वेश्चन नंबर 27 कोशिका झिल्ली के आर पार पदार्थों का आना जाना किस प्रक्रिया के द्वारा होता है? तो विसरण के द्वारा होता है। किसके? डिफ्यूजन के द्वारा होता है, विसरण। नेक्स्ट क्वेश्चन बोलता है क्या, पौधे के शीर्ष पर कौन सा उत्तक पाया जाता है? तो विभाज्योतक। क्या पाया जाता है? विभाज्य उत्तक पाए जाते हैं। क्या जगह? ऑप्शन 1 हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 29 बोलता है निम्नलिखित में कौन एक कोशिक जीव का उदाहरण है? उसमें निम्नलिखित में जो एक कोशिक जीव है उसका उदाहरण कौन है? अमीबा है। क्या है? ऑप्शन 3 हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 30, जीवाणु निम्नलिखित में से कौन वर्ग में आते हैं? जीवाणु किस वर्ग में? मोनेरा में आते हैं। क्या हो जाएगा? ऑप्शन 2 हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 31 बोलता है क्या कि पादप वर्ग का उभयचर किसे कहते हैं? इसको कहते हैं बाराई फाइटा को कहते हैं, बाराई फाइटा को कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 32, वेल निम्नलिखित में से किस वर्ग से संबंधित है? तो स्तनपायी। वेल जो है वो स्तनपायी में आपके सम्मिलित हैं। क्वेश्चन नंबर 33 बोलता है क्या कि रक्त के तरल आधात्री भाग को क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? प्लाज्मा कहते हैं। तरल भाग जो है उसको क्या कहते हैं? जो लिक्विड भाग है उसको क्या कहते हैं? प्लाज्मा कहते हैं। आपके 34 बोलता है जीवों के वर्गीकरण का सर्वाधिक मूलभूत लक्षण क्या हो सकता है? तो उसका कोशिका संरचना। क्या हो सकता है? उसका कोशिका संरचना। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला जाता है श्वेत क्रांति, श्वेत क्रांति किससे संबंधित है? श्वेत क्रांति जो आपके व्हाइट रेवोल्यूशन किससे आपका संबंधित है? रिलेशन है दूध से, मिल्क से, प्रोडक्शन ऑफ मिल्क। क्या जगह? ऑप्शन 3 हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 36 बोलता है क्या निम्नलिखित में कौन रबी फसल का उदाहरण है? रबी क्रॉप्स का कौन उदाहरण है? तो आपका चना। ये आपकी कब फलते हैं? ये आपके मार्च, जनवरी से मार्च के बीच में, मार्च अप्रैल के बीच में फलता है सर। क्या जाएगा? ऑप्शन 4 हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 37, निम्नलिखित में कौन असंक्रामक रोग है? तो इसमें आपके कौन असंक्रामक जो फैलता नहीं वो कौन बीमारी है? तो आपकी रतौंधी जो है वो फैलते नहीं है। क्वेश्चन नंबर 38 बोला जाता है कि निम्नलिखित में कौन दीर्घकालिक रोग का उदाहरण है? दीर्घकालिक मतलब लंबे समय तक जो बीमारी आता है कौन है? मधुमेह। आपकी क्या हो जाएंगे? Sugar, diabetes.
क्वेश्चन नंबर 39 बोलता है वैश्विक उष्मन के लिए कौन गैस उत्तरदायी है? कौन गैस उत्तरदायी? Carbon dioxide. कौन जो आपके ग्रीन हाउस के लिए, ग्रीन हाउस इफेक्ट के लिए कौन गैस आपका जो है उत्तरदायी जिम्मेवार है? तो कौन हो जाएगा? कार्बन डाइऑक्साइड। क्या हो जाएगा? ऑप्शन 1 हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन 40 बोलता है क्या, जल प्रदूषण से निम्नलिखित में कौन सा प्रभाव नहीं होगा? जल प्रदूषण से फेफड़े संबंधी रोग। क्या जाएगा? ऑप्शन 4 हो जाएंगे, ऑप्शन 4 हो जाएंगे, ऑप्शन 4 हो जाएंगे। तो इस तरह से हम देखिए साइंस की सारी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, ठीक है, जरूर देख के जाएं। धन्यवाद।